हेलो, कैसे हो आप लोग? आज हम एक्सरसाइज 4.1 कंप्लीट करेंगे। इजी है, देखो कैसे करना है। क्वेश्चन नंबर वन क्या है हमारा कि हमें चेक करना है कि कौन कौन से इनमें से Quadratic Equation है। पहली बात तो ये कि क्या होते हैं ये, a x square plus b x plus c is equal to zero. अगर कोई इक्वेशन ना इस फॉर्म में है तो वो हमारा Quadratic Equation होते हैं। पर ये पूरी बात नहीं है। पूरी बात क्या है कि इस फॉर्म में तो होनी चाहिए, चाहिए लेकिन कभी भी ना ए जो है ना वो इक्वल टू ज़ीरो नहीं होगा। जो ए है हमारा, ये वाला ए, वो कभी भी इक्वल टू ज़ीरो नहीं होगा, इसलिए कट कर रहा हूँ। नेवर बी ज़ीरो, कभी भी ज़ीरो हो ही नहीं सकता। और बी सी और ये ए, ये होते क्या है, ये ना रियल नंबर्स होते हैं। जो ए बी सी है ना, ये हमारे तीनों ना रियल नंबर्स हैं, रियल नंबर्स। ओके, कुछ भी हो सकते हैं, ये कोई भी वैल्यू हो सकती है, लेकिन कभी भी ना बस एक कंडीशन है, जो ये ए है वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए। अगर कभी भी ज़ीरो होता है ए तो क्या होगा बताओ? अगर मैं ज़ीरो कर दूँ ए को तब क्या होगा, zero into x square is equal to b x, sorry equal to नहीं है, plus b x plus c is equal to zero. मतलब क्या हुआ, अगर ए ज़ीरो होगा तो ये पूरा टर्म ज़ीरो जाएगा, तो क्या बचेगा हमारे पास, b x plus c is equal to zero. मतलब सिंपली, सिंपल बात है, अगर ए ज़ीरो होगा तो ये पूरा जो है ना ए एक्स स्क्वायर ही ज़ीरो जाएगा, तो ये हमारे बच जाएगा, जो कि गलत है। गलत in the sense quadratic equation नहीं है, ठीक। Quadratic Equation तभी होगी जब ए कभी भी, जब ए ज़ीरो नहीं होगा और इस फॉर्म में लिखा होगा, बी और सी हो सकता है ज़ीरो हो, लेकिन ए कभी भी ज़ीरो नहीं होगा। ओके, अब कुछ क्वेश्चन करते हैं ताकि हमें ये बात अच्छे समझ में आए। तो हमारा जो है प्रॉब्लम नंबर वन का जो फर्स्ट है वो हमारा है एक्स प्लस वन का whole square is equal to two, bracket में क्या है हमारे पास x minus three, x minus three. कर लो सॉल्व। ए प्लस बी का होल स्क्वायर बताओ क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो कि इक्वल होता है हमारा a square plus b square plus two a b के। तो ए स्क्वायर क्या है हमारे पास, एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square one plus two a b मतलब two x is equal to क्या है हमारे पास, टू एक्स माइनस सिक्स, यही है। सॉल्व कर लो इस पूरे साइड को ना, जिस साइड ये पूरा जो है इक्वल टू के बाद उसको इस साइड ले आओ, तो क्या बचेगा हमारे पास, x square plus one plus two x minus two x, ये प्लस में था इस साइड आएगा माइनस हो जाएगा, और ये हो जाएगा हमारे पास प्लस सिक्स इक्वल टू क्या बचा यहाँ पर ज़ीरो बच गया, क्योंकि सब तो इस साइड आ गए। अब सॉल्व कर लो, टू एक्स और माइनस टू एक्स कैंसिल, तो क्या बचा हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस वन और प्लस सिक्स है मतलब प्लस सेवन होगा, है कि नहीं, इज इक्वल टू क्या है ज़ीरो आ गया हमारे पास। अब चेक कर लो, a x square plus b x plus c के फॉर्म में आ रहा है, बताओ। अब बोलोगे नहीं आ रहा क्योंकि सर यहाँ पे तो बी एक्स है ही नहीं, तो कैसे। देखो भाई बी एक्स नहीं है मैं मानता हूँ, लेकिन हमारे पास क्या दे रखा है, कभी ए ज़ीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, बाकी कुछ हो सकते हैं। अगर मैं ना इसको मैं ऐसे लिख दूँ x square plus zero into x plus seven is equal to zero. तो क्या अब ये इस फॉर्म में आ गई? और बस एक कंडीशन है हमारे पास, ए नेवर बी ज़ीरो। तो ए जो है हमारा नेवर बी ज़ीरो के फॉर्म दिखा रहा है यहाँ पे, क्योंकि ए जो है हमारा है इस इक्वेशन में वन है, है ना। और ए बी सी हमारे जो है वो रियल नंबर्स हैं, कोई कॉम्प्लेक्स नंबर तो है नहीं, रियल नंबर्स हैं। तो ये हमारा इक्वेशन सही है, Quadratic Equation है हमारे पास। तो ये हमें लिख देंगे हम यहाँ पे यस, हमें पता चल गया कि ये Quadratic Equation है, यस। ओके, अब सेकंड करते हैं। सेकंड क्या है हमारे पास? सेकंड वन है हमारे पास कि हमें दे रखा है x square minus two x is equal to minus two और three minus x. Same to same वैसे सॉल्व करना है, x square minus two x simplify कर लो, minus two into three minus six और minus two into minus x, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो plus x two x two है ये। तो अब सॉल्व कर लो, तो x square x square minus two x plus six हो जाएगा ये, और ये माइनस टू एक्स हो जाएगा इज इक्वल टू ज़ीरो। हमने इस साइड को पूरे को इस साइड ले आया, हम राइट से लेफ्ट कर दिया हमने, तो साइन चेंज हो गया। अब इसे सॉल्व कर लो, तो क्या बचेगा हमारे पास बताओ, दिख रहा हो तो साफ साफ क्या बचेगा, कुछ हो रहा है प्लस माइनस, तो x square minus two x minus two x मतलब माइनस फोर एक्स और plus six is equal to zero. ये हमारा इस फॉर्म में है, जी हाँ है, तो ये टिक डबल टिक और है, हाँ है, यस, बात हमारी बन गई। अब नेक्स्ट वन देखते हैं, थर्ड वन। तो यहाँ पे हमने एक लाइन खींच दी ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक। और ये हमारे पास है थर्ड वन, क्या दे रखा है कि x minus two x plus one is equal to x minus one और एक्स प्लस थ्री, यही है। सिंपली मल्टीप्लाई करना है, जो कि हमने कई बार कर रखा है, हमें आता है मल्टीप्लाई करना है, कुछ हार्ड काम तो है नहीं। तो x into x x square, x into one plus x minus two into x minus two x minus two into one minus two is equal to x square plus three x minus x minus three, यही आएगा। X square plus three x minus x और फिर माइनस थ्री। सॉल्व कर लो इसको आप, तो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और प्लस एक्स और माइनस टू एक्स मतलब minus x minus three, three के टू है minus two is equal to x square plus three x और माइनस एक्स मतलब प्लस का आएगा टू एक्स माइनस थ्री। अब इस साइड को पूरे को इस साइड ले आओ, तो x square minus x minus two, फिर ये हो जाएगा हमारे पास minus x minus two x और माइनस थ्री था उसे जाके हो जाएगा हमारे पास प्लस थ्री, तो plus three is equal to zero. कुछ यहाँ पे दिख रहा है आपको, कुछ कट रहा है, क्या कट रहा है? वो कट रहा है जो नहीं कटना चाहिए, एक्स स्क्वायर कट रहा है यहाँ पे। तो क्या बचेगा हमारे पास, माइनस का थ्री एक्स और प्लस का वन is equal to zero. कुछ दिख रहा है यहाँ पे अनकॉमन सा, कुछ विचित्र सा, क्या विचित्र है यहाँ पे? ये विचित्र आ रहा है यहाँ पे कि यहाँ पे जो एक्स स्क्वायर वही गायब हो गया, जो कि नहीं होना चाहिए था। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि कभी भी ए इक्वल टू ज़ीरो नहीं होना चाहिए। अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ, zero into x square minus three x plus one is equal to zero, क्या पता चल रहा है हमें? ए हमारा क्या है, ज़ीरो है, है कि नहीं? तो ये हमारा Quadratic Equation नहीं हो सकता। अब फोर्थ करते हैं। फोर्थ क्या है हमारा? फोर्थ है हमारा fourth number x minus three two x plus one is equal to x x plus five. Okay, करो सॉल्व इसे आप, सिंपल मल्टीप्लाई करना है ना, और कुछ नहीं करना, मल्टीप्लाई करना है simple simple. X into two x, two x square plus x आ जाएगा हमारे पास minus three into two x minus six x और minus three into one minus three is equal to x square plus five x, यही आएगा। अब सब इन दोनों को इस साइड ले आते हैं, तो two x square minus x minus five x मतलब minus five x minus three is minus x square और minus five x is equal to zero हो गया। हमने इसको इस साइड लिया है जो हम हर बार कर रहे हैं। तो अब सॉल्व कर लो, टू एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर, तो क्या आएगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर आएगा और माइनस फाइव एक्स और कुछ है यहाँ पे माइनस फाइव एक्स तो मतलब minus ten x minus three और कुछ है नहीं तो minus three is equal to zero. तो क्या ये Quadratic Equation है? जी हाँ है, तो टिक यस है। Okay, now see fifth one जो कि है हमारा टू एक्स माइनस वन और x minus three is equal to x plus five, x plus five और एक्स माइनस वन। करो सॉल्व इसे आप मेरे साथ, टू एक्स और x two x square, two x minus three minus six x minus x plus three is equal to x square minus x और फाइव इंटू एक्स मतलब फाइव एक्स और five into minus one minus one. करते हैं सॉल्व इसे, सिंपल ऐड सब्ट्रैक्ट करना है, तो two x square minus six x minus x मतलब two x square minus seven x plus three equal to x square minus x और प्लस फाइव एक्स मतलब प्लस का फोर एक्स आएगा, प्लस का फोर एक्स माइनस वन। अब इन सबको इस साइड ले आओ तो क्या आएगा हमारे पास, two x square minus seven x plus three minus x square minus four x plus one equal to zero. अब देखो आप टू एक्स स्क्वायर और यहाँ पे एक्स स्क्वायर जो कि माइनस में है, तो क्या बचेगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर ही बचेगा। और माइनस सेवन एक्स और माइनस फोर एक्स मतलब minus eleven x plus three और प्लस वन तो प्लस फोर हो गया ये इक्वल टू ज़ीरो। तो ये हमारा सेटिस्फाई करता है सब कुछ पूरा पूरा, ए नेवर ए जीरो नहीं है और बाकी सब सही है, ठीक, यस, ये हमारा Quadratic Equation है। अब नेक्स्ट वन करते हैं, पांचवा हो गया हमारे पास, फिफ्थ सिक्स करते हैं। तो सिक्स क्या है हमारे पास, सिक्स क्या है हमारे पास, सिक्स जो है हमारे पास वो है x square plus six x sorry plus three x plus one is equal to x minus two का होल स्क्वायर, यही है, कर लो सॉल्व इसे। तो x square plus three x plus one is equal to a minus b का होल स्क्वायर क्या होता है बताओ, a square plus b square minus two a b, मतलब x square plus b square मतलब प्लस फोर, टू का स्क्वायर फोर होता है, माइनस टू टू ज़ा फोर मतलब फोर एक्स, यही आएगा। क्यों? क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का a square plus b square minus two a b, यही होता है। तो ये आ गया हमारे पास। अब इन सबको इस साइड ले आओ, तो x square plus three x plus one minus x square minus four plus four x equal to zero. X square से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा हमारे पास, थ्री एक्स प्लस वन और minus four plus four x, ये बचेगा इज इक्वल टू ज़ीरो। आप साफ साफ देख सकते हो उसमें एक्स तो एक्स स्क्वायर तो है नहीं, ये क्या आ गया हमारे पास, seven x minus three is equal to zero. X square कहीं दिख रहा है आपको यहाँ पे, वो तो विलुप्त, विलुप्त हो गया, वो तो एक्स स्क्वायर है ही नहीं इसमें, गायब हो गया। तो ये हमारे पास Quadratic Equation नहीं है, का, कटस लगा दिया मैंने। और है यस लिखूं, नहीं यस नहीं लिख सकते, है ही नहीं तो नो लिखेंगे ना, तो नो है, नहीं है। ओके, अब नेक्स्ट वन करते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, हमने सेवन्थ, तो सेवन्थ क्या है हमारे पास, एक्स प्लस टू का whole cube is equal to two x इंटू में एक्स स्क्वायर माइनस वन, यही है। तो क्या आपका फॉर्मूला याद है ए माइनस बी का होल क्यूब का, सॉरी ए प्लस बी का होल क्यूब का, क्या ये फॉर्मूला यही होता है? बताओ आप। ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है? ये होता है A cube plus B cube plus three A B bracket में ए प्लस बी, यही होता है ना। अच्छा, इस क्वेश्चन में ए और बी क्या है बताओ आप। इसमें ए हमारा एक्स है और बी हमारा टू है, मतलब एक्स का होल क्यूब प्लस टू का होल क्यूब मतलब क्या आएगा, एट आएगा, प्लस थ्री इंटू में ए बी मतलब एक्स इंटू टू इंटू में क्या आएगा हमारे पास, एक्स प्लस टू, यही आएगा। सॉल्व कर लो इसको थोड़ा सा, x cube plus eight plus six x into x मतलब सिक्स एक्स स्क्वायर और six x into two is equal to sorry plus में ट्वेल्व एक्स, यही आएगा, है कि नहीं। क्या आ गया हमारे पास, x cube plus eight plus six x, लिख लेते हैं यहाँ पे x cube plus eight plus six x sorry six x square plus twelve x is equal to, यही आया, इज इक्वल टू मल्टीप्लाई करो टू एक्स का whole cube minus two x. अब बताओ आप, हम इसको पूरे को इस साइड ले आते हैं तो क्या आएगा हमारे पास, माइनस का एक्स क्यूब आ जाएगा, प्लस का एट आ जाएगा, प्लस का सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा और प्लस का फोर्टीन हो जाएगा हमारे पास, fourteen x is equal to zero. यहाँ पे हाईएस्ट पावर क्या है, यहाँ पे हाईएस्ट पावर ही थ्री है एक्स की। तो पहली बात तो ये Quadratic Equation हो ही नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे सेटिस्फाई कर ही नहीं सकता। किस फॉर्म में होनी चाहिए हमारे पास, A x square plus B x plus C के फॉर्म में होनी चाहिए, इज इक्वल टू जीरो के फॉर्म में होनी चाहिए हमारे पास जो इक्वेशन है। बट ये तो इसी फॉर्म में नहीं है, यहाँ पे एक्स की पावर टू की जगह पे थ्री है, है कि नहीं। हाईएस्ट पावर क्या है, टू नहीं हो के थ्री है यहाँ पे हाईएस्ट पावर, तो ये Quadratic Equation हो ही नहीं सकता। नो नो नो, सिंपल बात है क्योंकि पावर हाईएस्ट पावर यहाँ पे टू होनी चाहिए हमेशा, बट इसमें हाईएस्ट पावर तो टू की जगह थ्री है, तो ये कभी हो नहीं सकता। अब जो हमारे पास लास्ट है एट्थ वाला, वो भी देख लेते हैं कैसे करना है हमें वो। एट्थ जो है हमारे पास वो कुछ दे रखा है ऐसा कि x cube minus four x square minus x plus one is equal to x minus two का होल क्यूब। तो पहली बात तो ये ए माइनस बी का होल क्यूब होता क्या है बताओ आप।
ए माइनस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला मैं लिख देता हूँ, a cube minus b cube minus three a b bracket में ए माइनस बी, यही होता है। कर लो सॉल्व। तो x cube minus four x square minus x plus one is equal to a cube मतलब x cube minus minus b cube मतलब टू का होल क्यूब मतलब एट आएगा, minus minus three x into two bracket में ए माइनस बी मतलब एक्स माइनस टू। हमने फॉर्मूला यूज़ कर लिया। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो, x cube minus four x square minus x plus one is equal to x cube minus eight six x into x क्या आएगा हमारे पास, सिक्स एक्स स्क्वायर और सिक्स एक्स माइनस का सिक्स एक्स इंटू में माइनस टू मतलब पॉजिटिव ट्वेल्व एक्स। अब इसको पूरे को इस साइड ले आओ, हमें दिख रहा है साफ साफ यहाँ पे एक्स क्यूब है, यहाँ पे भी एक्स क्यूब है, पॉजिटिव है, तो ये बात तो इस साइड आने के बाद ही कैंसिल हो जाएगा, तो पहले काट देते हैं। तो minus four x square minus x plus one plus eight plus six x square और minus twelve x is equal to zero. तो कुछ ये ऐसा बन गया। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे माइनस का फोर एक्स स्क्वायर है, तो क्या बचेगा हमारे पास, टू बचेगा, two x square minus x और माइनस ट्वेल्व एक्स मतलब माइनस थर्टीन एक्स और प्लस वन और प्लस एट मतलब plus nine is equal to zero. तो यहाँ पे ये सारे सेटिस्फाई करते हैं जो कंडीशंस हमारे पास थी, a x square plus b x के फॉर्म में है, प्लस सी के फॉर्म में ये है, और ए हमारा टू है, ज़ीरो नहीं है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम बड़ा सा यस, ये हमारे पास एक Quadratic Equation है, Quadratic Equation है। ओके।